जो सवाल RahulGandhi मोदी जी से पूछ रहे थे, उन सवालों का जवाब अमेरिका ने दे दिया है। है ना मजेदार चीज कि सवाल RahulGandhi मोदी जी से पूछ रहे हैं और जवाब मिल रहा है अमेरिका से। ऐसा इतिहास में कभी नहीं हुआ। और इस बात की जानकारी जैसे ही दूंगा ना, सबके होश उड़ जाएंगे। राहुल के तो उड़ ही गए हैं, लेकिन उससे पहले कुछ सवाल जवाब। राहुल जी, जब आप विदेश जाते हैं तो फिर भारत को, भारत के संविधान को, संघ को, सबको बदनाम करते हैं। अब जब देश के भीतर हैं तो सरकार की कुछ नाकामी बताइए ना।
हमारी सरकार ने फॉरेन पॉलिसी को मिसहैंडल कर दिया है।
फॉरेन पॉलिसी में तो देश का डंका बज रहा है और इतिहास में पहली बार G20 की अध्यक्षता भारत के पास है, I mean मोदी जी के पास है। इसलिए कुछ क्लियर कीजिए, आप कहना क्या चाहते हैं?
हमारी सरकार ने जो China का मामला है उसको कंप्लीटली मिसहैंडल कर दिया है।
अच्छा अच्छा, चीन की बात है, लेकिन चीन से आप इतने घबराए हुए क्यों हैं, ये भी तो बताइए।
वो युद्ध की तैयारी कर रहे हैं और हमारी सरकार इस बात को छुपाती है।
तो छिपाने दो ना। अब मोदी जी ने क्या कुछ किया ये पता नहीं है क्या? डोकलाम में क्या किया, गलवान में क्या किया, ये बताने की जरूरत है।
आज Pakistan और China एक हो गए और ये कोई मामूली बात नहीं है, ये बहुत गहरी बात है।
ये भी रहने दें। अब क्या Pakistan ये भूल गया कि मोदी जी ने क्या किया है? घर में घुस करके सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक, कोई नहीं भूला है।
ये दो एक हो गए हैं, अब रिस्क है और कहीं ना कहीं ये कुछ ना कुछ करेंगे।
बड़ी खुफिया जानकारी आपके पास कि दोनों मिलकर कुछ ना कुछ जरूर करेंगे।
मैं इसको अब दो तीन सालों से कह रहा हूं, वो बिल्कुल क्लियर है और सरकार उसको छुपाने की कोशिश कर रही है, सरकार उसको इग्नोर कर रही है।
सरकार आपको इग्नोर कर रही है। क्या आपने बताया नहीं कि आपके खानदान से तीन-तीन लोग प्रधानमंत्री बन गए?
I've had one conversation with the foreign minister. In my view, he doesn't understand the threat.
बड़ी मुसीबत है राहुल जी।
Do not be under any illusion. Do not underestimate.
अच्छा ये छोड़िए, करना क्या है ये बताइए।
ब्रॉड स्ट्रक्चर है फॉरेन पॉलिसी का, उसको वो समझे नहीं।
वो तो ठीक है, लेकिन ये तो बताइए कि करना क्या है।
China को और Pakistan को एक कभी नहीं होने देना है।
ठीक है, अब मोदी जी तो सुन नहीं रहे हैं आपकी, तो चलिए कोशिश करते हैं अमेरिका के राष्ट्रपति JoeBiden से ही पूछ लेते हैं, शायद वही जवाब दें। तो आज के वीडियो में एक ऐसी कहानी, एक ऐसी रिपोर्ट की कहानी जो अमेरिका से आई है और जिसने पूरी दुनिया में हलचल पैदा कर दी है। और इस रिपोर्ट में RahulGandhi के हर सवाल का जवाब है, ऐसा जवाब जो हर किसी को दंग करने वाला है और जिसने RahulGandhi के होश उड़ा दिए हैं। आज के वीडियो में इसी को डिकोड करूंगा। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। RahulGandhi प्रधानमंत्री मोदी पर विदेश नीति को लेकर सबसे अधिक हमला करते हैं और उसमें भी चीन को लेकर। लेकिन जानते हैं, जब वो विदेश जाते हैं तो हमला करते करते अचानक से चीन की तारीफ भी करने लगते हैं। और आप भूले नहीं होंगे, चीन को सद्भावना वाला देश बता दिया था। एक छोटा हिस्सा आपको याद दिलाने के लिए सुनाता हूं, सुनिए।
The way the Americans value individual liberty, the Chinese value harmony.
लेकिन आज बात भारत चीन संबंधों को लेकर एक रिपोर्ट की, एक खुफिया रिपोर्ट की बात करने वाला हूं। और ये जो रिपोर्ट है ना, आप समझ लीजिए, ये किसी भारत चीन या किसी दूसरे देश की संस्था ने नहीं बनाया, बल्कि ये रिपोर्ट अमेरिका की खुफिया विभाग ने बनाया है और जिसे वहां की संसद में पेश किया गया है। और आप बड़े ध्यान से देखिए, हालांकि मैंने एक आध जगह इसके बारे में सुना, लेकिन चूंकि राहुल के संदर्भ में इसको प्रस्तुत कर रहा हूं और इसका पूरी की पूरी दुनिया की जो अंतर्राष्ट्रीय नीति है ना, अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति है, उस पर कितना गहरा असर पड़ने वाला है ये समझिए। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत और चीन के बीच द्विपक्षीय सीमा वार्ता हुई और कई सीमा विवाद को सुलझाया गया। इसमें बहुत ही विस्तार से चर्चा की गई है। लेकिन 2020 में हुई हिंसक झड़प के चलते दोनों देशों के रिश्ते तनावपूर्ण रहेंगे। दोनों देशों द्वारा विवादित स्थल पर सेनाओं की जबरदस्त तैनाती की गई है। मतलब RahulGandhi बोलते हैं ना, हम प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं, वो बताया गया है कि भारत ने इतना प्रिपरेशन किया है कि जो अब तक का सबसे अधिक जमावड़ा है, और चीन तो करता ही है, ये तो कोई छिपी हुई बात नहीं है। इसके बाद ये भी लिखा जा रहा है कि चूंकि दोनों परमाणु शक्तियों से सुसज्जित हैं, इसलिए जोखिम और ज्यादा है। और आखिरी लाइन आप ये सुन लीजिए, पिछले गतिरोधों से पता चलता है कि LAC पर लगातार छोटे टकराव के तेजी से बड़ा रूप लेने की क्षमता है। मतलब अगर जरा सी चिंगारी भी भड़क गई ना, तो ये किस लेवल तक चला जाएगा, इसके, इसकी आशंका जताई गई है। और Pakistan को लेकर के भी एक बात कही गई है, वो भी आपको मैं पढ़कर सुनाता हूं। अमेरिकी इंटेलिजेंस संस्थाओं के एनुअल असेसमेंट में यह भी कहा गया है कि अगर Pakistan ने किसी भी प्रकार से उकसाया तो प्रधानमंत्री मोदी पूरी ताकत से जवाब देंगे, सेना के इस्तेमाल से भी नहीं चूकेंगे। मतलब क्या है? मतलब यह है कि अमेरिका भी ये मान रहा है कि जो नया भारत है वो कितना बदला हुआ रूप है और PMModi मुंहतोड़ जवाब देने को तैयार हैं। यानी ये जो नया भारत है ना, वो ना तो Pakistan के किसी उकसावे को बर्दाश्त करेगा और ना ही चीन की गीदड़ भपकी को। ये है इस रिपोर्ट में लिखा हुआ। इस रिपोर्ट में बहुत सारी चीजें कही गई हैं, लेकिन कुछ चीजें आपके सामने रख रहा हूं। इस रिपोर्ट में ये कहा गया है, जो अमेरिका की इंटेलिजेंस संस्थाएं हैं और सरकार है, उसको सचेत करते हुए कहा गया है कि अमेरिका को हर स्थिति में हस्तक्षेप करने के लिए तैयार रहना होगा। अब आप समझिए कि भारत, चीन, Pakistan, अमेरिका, सारे के सारी चीजों का विश्लेषण किया गया है। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि चीन पूर्वी एशिया में अमेरिका के वर्चस्व को खत्म करने की रणनीति पर काम कर रहा है। और मजेदार बात देखिए, कई सारी चीजें हुई हैं। जिस दिन ये रिपोर्ट रखा गया है ना, उस दिन बहुत सारी घटनाएं घटी। आपको एक एक करके आगे वीडियो में बताऊंगा। जो पहली घटना है कि जिस दिन अमेरिका में यह रिपोर्ट सामने आई, उसी दिन चीन के राष्ट्रपति को चीन की संसद ने अगले पांच साल के लिए एंडोर्स कर दिया। जो तानाशाही है ना, अब वो खुलकर आ गई है वहां पर। लोकतंत्र तो वैसे भी नहीं था चीन में, लेकिन सारी चीजों को ध्वस्त करते हुए, और एक वीडियो भी आपने देखा होगा कि पूर्व राष्ट्रपति को कैसे ग-, माने जबरदस्ती उठाकर बाहर किया गया, ये पुराना वीडियो है। तो ये चीन की स्थिति है। और इस अवसर पर दोस्तों, जो वॉल स्ट्रीट जर्नल ने खबर बनाई और हेडलाइन लिखा है, बड़ा मजेदार है, आपको मैं पढ़कर सुनाता हूं उसकी हेडलाइन, सुनिए। China XiJinping takes third term as president with eye on US. उसकी नजर जो है वो अमेरिका पर है। आगे बढ़िए, XiJinping ने भी इस मौके पर जो भाषण दिया वो भी बड़ा दिलचस्प है। उसने कहा कि अमेरिका चीन को हर तरफ से घेरने और दबाने की रणनीति पर काम कर रहा है। अब देखिए, ये जो खबरें हैं ना, ये आपको हो सकता है कि बोरिंग लगे, लेकिन ये खबरें बहुत बड़ी हैं, क्योंकि जो छोटी-छोटी चीजें होती है ना, वो किसी बड़े बड़ी घटना का की ओर इशारा करती हैं। ऐसा नहीं होता कि चीन और, अ, यूक्रेन और रूस अचानक से लड़ गए हों, चीन और भारत में अचानक से लड़ाई लड़, शुरू हो गई हो, या चीन ताइवान पर अचानक से हमला कर दे। ये छोटी-छोटी घटनाएं माहौल बनाती हैं और इसीलिए इन चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि भारत का जो रोल है वो बड़ा ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो XiJinping ने जब शपथ ली तो उन्होंने बताया कि चीन को हर तरफ से अमेरिका घेर रहा है और इस समय जितनी चुनौतियां चीन के सामने खड़ी उन चुनौतियों के बारे में एक-एक करके जानकारी दी। और सबसे मजेदार बात आप देख लीजिए, XiJinping ने ये कहा सेना को, जनता को, जितनी निजी कंपनियां हैं कि हमको मिलकर लड़ना पड़ेगा, यहां तक कि जो प्राइवेट कंपनियां हैं उसको भी सीपीसी का साथ देने के लिए कहा गया। यानी एक तरफ चीन के राष्ट्रपति XiJinping अमेरिकी सरकार के खिलाफ संसद से हल्ला बोल रहे थे, तो दूसरी तरफ जो चीन की सरकारी मीडिया है ग्लोबल टाइम्स, उसने अमेरिकी इंटेलिजेंस संस्थाओं की रिपोर्ट पर कहा कि अमेरिका चीन के खिलाफ जो शीत युद्ध था ना, तो वो शीत युद्ध का माहौल पैदा कर रहा है, कोल्ड वॉर का माहौल पैदा कर रहा है। और अब आपको मैं दूसरा संयोग दिखाता हूं कि जब अमेरिका में ये रिपोर्ट पेश की गई तो जानते उस समय भारत में भी एक अनोखी चीज हो रही थी। भारत में पहली बार, ये तो हम सब जानते हैं कि G20 की अध्यक्षता पहली बार भारत को मिली है, उसी समय भारत में G20 के विदेश मंत्रियों की बैठक हो रही थी। और दिल्ली में जो बैठक चल रही थी ना, उसमें कौन-कौन शामिल था ये भी आप देख लीजिए। इसमें अमेरिका, चीन, रूस, ब्रिटेन, सभी देशों के विदेश मंत्री शामिल थे। और इस बैठक में चीन के भी विदेश मंत्री शामिल हुए। और ये तो हम सब जानते हैं कि गलवान की घटना के बाद ये पहला मौका है जब चीन के विदेश मंत्री भारत आए और बैठक हो रही थी। इस दौरान भारत और चीन के बीच जो विदेश मंत्रियों की बैठक हुई, क्या हुआ इसके बारे में भी एक छोटी सी चर्चा मैं करता हूं कि जो चीन के विदेश मंत्री हैं उन्होंने भारत के विदेश मंत्री से ये कहा कि हम लोगों को रिश्तों को सुधारने पर काम करना चाहिए और इसके लिए भारत को सीमा विवाद से दूर रहना चाहिए, दूर रखना चाहिए ताकि रिश्ते अच्छे हो सकें, बढ़ सकें। लेकिन भारत के विदेश मंत्री SJaishankar ने उसी मोदी नीति को दोहरा दिया और ये कहा कि बिना सीमा विवाद हल किए रिश्तों में सुधार नहीं होगा। और जानते हैं ये बहुत बड़ा फर्क है। मैं आपको एक बार इस पर तो कई लेख लिख चुका हूं दोस्तों कि जो कांग्रेस की नीति थी बड़ी विचित्र थी। एक तरफ सीमा पर लड़ाई होती थी और दूसरी तरफ हम संबंध ठीक करते थे। ये चीन की नीति थी कि हम अच्छी अच्छी चीजें करेंगे, हम ट्रेड करेंगे, हम आप पे इतने सारे व्यापार करेंगे और सीमा विवाद अलग रहेगा। मोदी जी ने साफ कह दिया कि जब तक सीमा विवाद नहीं सुलझेगा कोई रिश्ते नहीं रहेंगे। और ये रिश्तों में जो, अ, ठंडापन आया ना, वो इसी वजह से आया है। और भारत ने चीन को न केवल इस मामले में अपना रुख स्पष्ट कर दिया, बल्कि चीन की कंपनियों पर भी आप देख रहे हैं लगातार कि लगातार पाबंदी लगाई जा रही है। और यही नहीं, भारत इस समय दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल उत्पादक देश बन गया है, जिससे चीन को आर्थिक झटका लगा है, बहुत बड़ा झटका लगा है। और ये तो मैं एक उदाहरण दे रहा हूं, ऐसे कई सारे कई सारी उपलब्धियां हैं दोस्तों, जिससे आर्थिक क्षेत्र में चीन को गहरा झटका लगा है। और भारत की नीति को देखते हुए अमेरिका ने भी चीन की कंपनियों पर पाबंदी लगानी शुरू कर दी। लेकिन एक बात आपको जानना जरूरी है कि चीन पर अमेरिका में जो पाबंदी लगाई गई, उससे पहले ही चीन ने अपने यहां क्रिटिकल टेक्नोलॉजी के ऐसे रिसर्च संस्थान बना लिए जिससे अमेरिका के संस्थान दूसरे स्थान पर पहुंच गए, चीन के संस्थान पहले स्थान पर पहुंच गए। यानी क्रिटिकल टेक्नोलॉजी के मामले में चीन आज अमेरिका से ऊपर जा चुका है, आगे बढ़ चुका है। और अमेरिका को क्रिटिकल टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में भारत, चीन को पीछे करने के लिए भारत के सहयोग की जरूरत है। भारत का बौद्धिक ताकत चाहिए, जिसे प्रधानमंत्री मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति JoeBiden अच्छी तरह से समझ चुके हैं। और इसीलिए हाल ही में भारत के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं AjitDoval, वो अमेरिका गए थे और इस क्षेत्र के लिए समझौता किया गया। यानी एक तरफ अमेरिका को भारत की जरूरत है क्रिटिकल टेक्नोलॉजी में और बहुत सारे क्षेत्र हैं, वहीं दूसरी तरफ रूस को भी भारत की जरूरत है, क्योंकि भारत तेल का एक बहुत बड़ा बाजार है। और याद रखिए, रूस पर जब इतने सारे नियंत्रण हो, प्रतिबंध हो, तो भारत दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जिसने अमेरिका को समझाकर बुझाकर रूस से तेल खरीद रहा है। और ये बहुत बड़ी कूटनीति है। हालांकि अपने यहाँ तो कई लेफ्ट लिबरल गैंग के ऐसे लोग हैं जो इसको भी नेगेटिविटी की तरह से देख रहे हैं कि भारत तो मतलब रूस से तेल खरीदता और प्रॉफिट लेकर के दुनिया के दूसरे देशों को बेच, बेच, बेचता है। अब आप सोचिए ये कौन सी बात है भैया, आपके देश के हित में काम हो रहा है और आप इसको भी नेगेटिव बना दे रहे हैं। तो ये एक स्थिति भी आपको समझनी पड़ेगी। और ये जो तेल की खरीदारी हो रही है ना, इसमें एक और दिलचस्प चीज है, वो बात समझ लीजिए। ये भी दुनिया में कभी नहीं हुआ। मोदी जी ने तो वैसे ही कई रिकॉर्ड बना दिए हैं और मैंने एक लॉर्ड ऑफ रिकॉर्ड्स तो बुक लिखी है और एक चैनल भी है, आपको अगर समय मिले तो ज़रूर देखिएगा। जब भारत रूस से तेल खरीद रहा है तो ये सौदा जानते हैं डॉलर में नहीं हो रहा है, बल्कि ये सौदा या तो रूबल में हो रहा है या फिर रुपये में हो रहा है, जिससे वैश्विक बाजार में डॉलर को चुनौती मिल रही है, US डॉलर्स को। और अभी तो हम लोगों ने देखा दोस्तों कि भीम यूपीआई इसकी जो अंतर्राष्ट्रीय तौर पर कितनी महत्ता बढ़ी है, कितने देशों के साथ इसमें ट्रांजैक्शन हो रहा है।
और जब मैं ये सारी चीजें बता रहा हूं ना, तो भारत की बढ़ती ताकत का एक और रूप दिखाता हूं। एक संस्थान है, ऑर्गेनाइजेशन है क्वाड, ये हम जानते हैं। इसमें भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान के साथ पूरी मजबूती के साथ खड़ा है। हाल ही में भारत के दौरे पर ऑस्ट्रेलिया के पूर्व प्रधानमंत्री आए थे, तो उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को क्वाड का जन्मदाता बताया। आप देख लीजिए। और अगले कुछ महीनों में क्वाड की बैठक सिडनी में होने वाली है और उसी दौरान अमेरिका के राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री मोदी को अमेरिका बुलाया है, आमंत्रित किया है। और अब प्रधानमंत्री मोदी इस राजकीय निमंत्रण को स्वीकार कर चुके हैं, वो जाने वाले हैं। यानी एक तरफ अमेरिका, रूस के साथ-साथ जो दुनिया भर के देश हैं वो भारत को अपने साथ मिलाना चाहते हैं, वहीं दूसरी तरफ ये अमेरिका या दूसरे देश चीन ने जिस प्रकार से कोविड महामारी को फैलाया है उसके ऊपर नेगेटिव रिपोर्ट भी बना रहे हैं। मतलब भारत और चीन के संदर्भ में मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि पूरी दुनिया के लिए भारत जहां एक महत्वपूर्ण देश बन गया है, वहीं चीन कोविड के लिए बदनाम होता जा रहा है, जिसे चीन अमेरिका की चाल बता रहा है। कह रहा है कि अमेरिका दुनिया में चीन को बदनाम कर रहा है। अब इस पूरी कहानी का लब्बोलुआब समझिए। कुछ पॉइंट्स में मैं आपको ये सारी की सारी चीजें बताने की कोशिश कर रहा हूं। जो ये रिपोर्ट आई है, जिस तरह की परिस्थितियां बनी हैं, उसमें अमेरिकी रिपोर्ट में भारत की तैयारी का खुलासा हो गया है। ये जो RahulGandhi लगातार भारत की जनता को डराने का काम करते हैं कि हमें चीन का नाम लेकर, Pakistan का नाम लेकर वो भारत की जनता पर, भारत सरकार पर अननेसेसरीली जो प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, वो इस रिपोर्ट से खत्म हो गया है। इस रिपोर्ट ने साफ कर दिया है कि भारत की तैयारी कैसी है और ये RahulGandhi को बताने की जरूरत नहीं है, इससे तो पूरी दुनिया हैरान है। RahulGandhi के तो होश उड़ गए होंगे। दूसरा महत्वपूर्ण बिंदु, कूटनीतिक रूप से चीन और Pakistan अलग थलग पड़ गया है और ये प्रधानमंत्री मोदी की सबसे बड़ी कूटनीतिक सफलता है। ये इतिहास में कभी नहीं हुआ कि इस तरीके से चीन और Pakistan पूरी दुनिया में अलग थलग पड़ गया। तीसरा पॉइंट, भारत का हित जो आर्थिक हित है वो सर्वोपरि है। भारत ने न केवल अपने आप से मेहनत करते हुए आर्थिक रूप से समृद्ध किया है खुद को, बल्कि जो दूसरे देशों के साथ नीतियां हैं उसमें भी अपने आर्थिक हितों को सर्वोपरि रखा है। और इसीलिए तमाम कोशिशों के बावजूद, अमेरिका, यूरोपियन यूनियन के बावजूद उसने रूस से पेट्रोल और तेल खरीदना बंद नहीं किया, बल्कि ये साफ कर दिया कि अगर हमें वहां से सस्ता मिलेगा तो हम जरूर खरीदेंगे। और चौथा पॉइंट, जो आखिरी पॉइंट है, भारत को चीन से उलझाने की कोशिश नाकामयाब रही है। एक बात बड़े ध्यान से समझ लीजिए, अमेरिका और चीन में इस समय प्रभुत्व की लड़ाई चल रही है, कौन किससे आगे है। और अमेरिका की एक कोशिश होती है, हमेशा से ये इतिहास रहा है कि बिना चीन से युद्ध किए उसे हराना, और ये तभी संभव है जब चीन को किसी दूसरे देश के साथ युद्ध में उलझा दिया जाए। अब वो चाहे ताइवान हो चाहे भारत हो, कोई भी हो सकता है। भारत अगर हुआ तो अमेरिका की तो बल्ले बल्ले, क्योंकि इस समय भारत ही आर्थिक रूप से चीन के बाद अमेरिका को सबसे बड़ी चुनौती दे रहा है। तो अगर ये दोनों उलझ गए तो क्या होगा, इसे आप रूस के मामले में समझिए। रूस भी अमेरिका को चुनौती दे रहा था, अब उसने ऐसा उलझाया यूक्रेन के मामले में कि देखिए, एक बहुत बड़ी महाशक्ति, एक छोटा सा देश, लेकिन रूस न केवल एक साल से अधिक समय हो चुका है वो पूरी तरह से उलझ गया है, बल्कि आर्थिक रूप से भी चौपट हो रहा है। और यही काम वो चीन के साथ करना चाहता है, यही काम वो भारत के साथ करना चाहता है। अब इन परिस्थितियों में दोस्तों एक ही बात, जब देश की जनता के साथ-साथ पूरी दुनिया के लोग, दुनिया के ताकतवर देश ये समझ रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी की India First की नीति और उनकी नीयत किस प्रकार से काम कर रही है, भारत के हितों को आगे बढ़ा रही है, तो फिर हमारे देश के सबसे पुरानी पार्टी के नेता RahulGandhi इस बात को क्यों नहीं समझ पा रहे हैं? और ये एक गंभीर रूप से चिंता का विषय है। लेकिन ये मानकर चलिए कि प्रधानमंत्री मोदी जिस मिशन में लगे हैं उसे वो छोड़ने वाले नहीं हैं, चाहे कोई भी कितनी भी बाधा क्रिएट करने की कोशिश क्यों ना करे। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।